वेलकम तो दो बॉक्स अफिस करेसंट वीडियो में चानने वाले हैं भोस्पुरी की पहली पैन इंडिया फिल्म महादेव का गोरकपुर की 11 दिन के बॉक्स अफिस करेसंट के बारे में और साथ ही बताएंगे आपको की इस फिल्म का बसट कितने है और इस फिल्म का सीटाड तेलगु और मल्यालम लेंग्विज में रिलीज किया गया है फिल्म की स्टार कास्ट में है रवी किसन और काफी स्टार कास्ट भोजपरी इंडस्टी से है और मैक्सिम स्टार कास्ट इसमें जो है वो है तमिल और मल्यालम इंडस्टी से है फिल्म को डिर्ट किया है राजिस मुहन ने और फिल्म को प्रेड्यूस किया है रवी किसल इस फिल्म को काफी ग्रेंट रिलीजन ली थी as compared to बाकी भोश्प्री की फिल्म मतलब इस फिल्म को इंडिया में तकरीबन 200 स्क्रीन्स और overseas में यानि North America और मौरेसेस में इस फिल्म को रिलीज किया गया तकरीबन 12 स्क्रीन्स भी यानि बहुत बड़ी बात एक भोश्प्री बिचर के लिए कि North America और मौरेसेस में फिल्म लग रही है आजकर के जबाने में जबकि आजकर भोश्प्री फिल्म कोई देखता भी नहीं दोस्तों बात करते पहले है फिल्म के कलेसन के बारे में तो फिल्म ने कमाये कि है 11 दिन अमर्ट टोटल 5 करूर 20 लाग रुप फिल्म का ओवरल बजर तकरीबन 10 से 12 करूर के आसपास है फिल्म को प्रेडूस किया है रवी किसन है और इस फिल्म का जो ओड़ी राइट्स है वो है जी फाइब के पास में यानि अगर आपको ये फिल्म देखनी होग तो आपको जी फाइब पे या फिर जी अनमोल सिनमा पे टीव पे टेली काश्ट होगी आने वाले दिनों में जी दोस्तों फिल्म का ओड़ी राइट्स और मुजिक राइट्स सेल हुए तकरीबन 6-7 करूर पर मैं यानि फिल्म का जो ओवरल और कालेक्शन है यानि ठेटिकल के साथ साथ ओड़ी और मुजिक राइट तीनों कर अधि प्रेट से मिला गए फिल्म काफी अच्छा कर चुकी बॉक्स आफिस पे तो यह फिल्म स्विट फिल्म में आ जाएगी तो किया आपने देखी है और नहीं देखी है कमांग से जरू बता है मैंने देखिए मुझे काफी अच्छी लगी और सच में यह फिल्म का अच् थैंक्स वर वाजिए।